आज हम बनाएँगे लौकी की एक ऐसी रेसिपी जिससे खाकर आप पनीर की सब्ज़ी खाना भूल जाएँगे। तो सबसे पहले हम लौकी को वॉश कर लेंगे और इसको ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। साथ ही में हम टमाटर को भी वॉश करके ग्रीस कर लेंगे और गैस पर हम भूनने के लिए रख देंगे। बिल्कुल ऐसे ही हमें भूनना है जैसे हम बैंगन का भरता बनाते हैं तो उसी टाइप से हमें बिल्कुल इसको भूनना है। बीच बीच में टर्न करते रहेंगे जिससे कि हमारी ये लौकी और टमाटर चारों तरफ से अच्छे से सिक जाए। टमाटर हमारे अच्छे से भुन चुके हैं तो हम इनको हटा लेंगे। और लौकी भी करीब करीब हमारी भुन ही चुकी है, बस और थोड़ी देर हम इसे पका लेंगे जिससे कि जो थोड़ी बहुत बची है वो भी अच्छे से सिक जाए। और देखिए अब ये हमारी लौकी अच्छे से भुनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है और अब हम इसे थोड़ा ठंडा करके और लौकी और टमाटर दोनों का ही छिलका रिमूव करेंगे। अब इसका छिलका रिमूव करने के बाद हम लौकी को साफ पानी से वॉश करेंगे और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। साथ ही हम अपने टमाटर जो हमने रोस्ट करके रखे थे उनको भी कट कर लेंगे। इससे क्या होगा कि बहुत ही अच्छा स्मोकी फ्लेवर हमारी सब्जी में आएगा क्योंकि हमने दोनों को ही अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे सरसों का तेल। तेल गर्म होने पर डालेंगे हम हींग, जीरा, सरसों, कटा हुआ बारीक प्याज, कटी हुई हरी मिर्च, कड़ी पत्ता और अब इसमें हम डालेंगे अपने मसाले, हल्दी, मिर्च, किचन किंग और धनिया पाउडर। मसालों को अच्छे से भून लेंगे और अब ऐड करेंगे हम लौकी और टमाटर जो कि हमने रोस्ट करके कट करके रखे थे। ऐड करेंगे नमक, साथ ही ऐड करेंगे पाँच से छः चम्मच पानी और चार से पाँच मिनट ढक्कन लगाकर हम कुक करेंगे। इससे क्या होगा कि सारे मसालों का फ्लेवर अच्छे से सब्जी में आ जाएगा। चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और देखिए हमारी ये स्मोक की फ्लेवर वाली लौकी की सब्जी बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। और लास्ट में इसके स्वाद को और बढ़ाने के लिए हम डालेंगे इसमें नींबू का रस और एक से दो चम्मच देसी घी। और ये सब्जी जब आप खाएंगे ना तो पनीर की सब्जी भी आपको इसके आगे बेकार लगेगी। रेसिपी पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए। और हाँ, अगर लौकी की सिंपल सी सब्ज़ी खा के आप बोर हो चुके हैं तो प्लीज़ इस तरह से ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ये आपको बहुत ही अलग टेस्ट देगी और आपको लगेगा नहीं कि आप लौकी की सब्ज़ी खा रहे हैं। बहुत ही चटपटी सी मज़ेदार सब्ज़ी बनी है ये। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Bye bye.